जी स्रावनिक हैं ये डोग हमारे पास आलियान मेट फंडेशन पे आने था जिसके 8-10 मेगट वूंड थी तो अभी आप देखेंगे जो वूंड है मेगट बिल्कुल खतम हो चुकी है जो वूंड है वो हीलिंग की तरफ जा रहा है लेकिन अभी भी इसको 10-15 दिन लगेंगे ताकि जो बूंड है वो प्रोपर केर हो सके वो प्रोपर हील हो जाए और इसके लिए ये था कि ये टोटली मैसी रिटीड है इसकी डोग की कंडिशन इतनी इच्छी नहीं है तो इसके लिए जो सबसे बेस डोग फूड है वो औरेंज करवाया है डायमेंड का ताकि इसको जो बैस्ट है वो परोवाइड किया जा सके उसके साथ इसके लिए पंक्धा रेच भी है ताकि जो कि इर- koska कहो महा हो इसको गर्मियों की गर्मिया आजकल तो गर्मी की वजग से डिये स्ट्रोक के चांसे बहुत ज़्यादा उते हैं तो बो़ो ना हो इसको जी असलावलेकम, आल्यानवाइज फेर पे एक कैट आई है, जो के जिनकी है वो डॉप करवाना चाहरे है, उसकी रीजन मतलए के नेबर की वज़ए से थोरा सा प्रॉड्म है, फैमिली इशू है, इसकी वज़ए से वो डॉप करवाना चाहरे है, ये कैट 1.5 वेर ओल्ड है, फुली वेक्सिनेटीड है, डिवरॉम्ड है, अभी सिरफ इसके जो आने की वज़ए है, वो सिंपल ही है, कैट फाइट की वज़ए से ये नेल का अंशान है, जो भाइस के रावब फुली वेक्सिनेटीड है, जो भी डॉप करना चाहे है, वो आल्यान वेर पे लहोई पे वाइस नेल का इसके रावुदा साथ एक्सित्स कर लाइस सकते है, चाहे हुआ है यह वीडिया, क्योंदेशम पर जाहे है, जो प्यूदेश्टी में जो साथ, के मुदेशन आइस है। झाल झाल